नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आप सभी के अपने YouTube channel YONEEK CLASSES पर। और आज हम सभी करेंगे अपना कल आपका मतलब सभी का history का exam है, तो उसके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएँ आप सभी को। और आप सभी ने चैप्टर वाइज एमसीक्यूज तो पहले ही देख लिए होंगे। तो आज हम करने वाले हैं अपना practice paper किसका, हमारा history का, ठीक है। और उसके बाद होम साइंस की तैयारी भी हमारे चैनल पर आपसे करवाई जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, जैसे कि आप सभी को पता होगा किस टाइप से क्वेश्चन आएँगे, तो बार-बार रिपीट करने की बात है क्योंकि इसमें पैटर्न आपका थोड़ा सा चेंज है, तो बता देती हूँ। तो देखो 24 क्वेश्चन होंगे खंड क में, उसमें से 20 क्वेश्चन करने हैं। और कोई भी ये नहीं कहेगा कि ये कैसे लिखा हुआ है, यहाँ पर मिल-, बिल्कुल भी गैप वगैरह नहीं है, क्योंकि ये मैंने तैयार नहीं किया, ये सीबीएसई ने तैयार किया हुआ है, ठीक है। और देखो खंड ख जो है सेक्शन बी जो है उसमें 22 प्रश्न आएँगे, उसमें से 18 प्रश्न आपको करने हैं। खंड जो ग होगा उसमें 12 प्रश्न आएँगे, उसमें से आपको कितने 10 प्रश्न करने हैं। और खंड जो डी वाला है आपका ये इसी में है, क्योंकि इसमें 59 और 60 वाला जो है उसमें आपको मानचित्र पर आधारित जो प्रश्न है एमसीक्यूज है वो दिए जाएँगे, यानी कि मैप वाले क्वेश्चन भी दिए जाएँगे। चलो भैया आगे चलते हैं। अपना सेक्शन ए आ गया है यहाँ पर, चलिए स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है, मैं फटाफट करवाने की पूरी पूरी कोशिश करूंगी। पहला क्वेश्चन कह रहा है हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा शहर कौन सा था? मुझे बड़ी दिक्कत हो रही है क्योंकि इन्होंने गैप नहीं दिया बीच में। तो हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा अगर शहर कहा जाए तो वो अपना मोहनजोदड़ो है, ठीक है, तो इसलिए अपना ये फर्स्ट वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला यहाँ पर दे रखा है हल के उपयोग का प्रमाण अगर देखा जाए तो निम्न में से कौन सा है? तो पहला है यहाँ पर कालीबंगा, दूसरा लोथल, तीसरा हड़प्पा और चौथा बनावली। तो हल का प्रयोग कहाँ से पता चलता है हमें? हल का जो प्रयोग है वो कालीबंगन जो है उससे पता चलता है, तो ऑप्शन ए जो है करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, सबसे बड़ा हड़प्पा सभ्यता स्थल कौन सा है? तो सबसे बड़ा हड़प्पा स्थल पूछ रखा है, तो पहला रोपड़, दूसरा लोथल, तीसरा कालीबंगा और चौथा राखी, यहाँ पर राखी गढ़ी लिख रखा है, ठीक है। तो बताइए इसका कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा आपका? सबसे बड़ा इसका ऑप्शन का जो भी है वो आप सभी मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँगे, ठीक है। अब आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया the great bath और the great granary किस साइट से संबंधित है, ये दिया गया। देखो हिंदी में ट्रांसलेट किया है सीबीएसई वालों ने, तो देखो कैसी गड़बड़ की हुई है यहाँ पर, यानी कि इंग्लिश में टर्म्स दे रखी है। तो पहला कालीबंगा, दूसरा भिरना और तीसरा मोहनजोदड़ो। तो मोहनजोदड़ो अपना ठीक होगा। मोहनजोदड़ो में जो दुर्ग है, दुर्ग में ही आपको जो है ग्रेट जो बाथ यानी कि जो महा जो गोदाम है और महान जो स्नान घर है वो वहीं पर मिले हमें, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर जो सी है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला देखो, प्रभावती गुप्ता डैश की पुत्री थी। तो प्रभावती गुप्ता जो है किसकी पुत्री थी? वो थी चंद्रगुप्त की, तो ऑप्शन बी अपना करेक्ट हो गया। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन हम सभी के सामने है, छठी शताब्दी में प्रयोग के रूप में कौन से धातु के सिक्के प्रयोग में ला-, आए थे? तो छठी शताब्दी में कौन से आए थे प्रयोग में? तो साथ साथ में आंसर देते हुए आप सभी को चलना है, अपने आप को चेक करना है।
तो चांदी और तांबे के आए थे, तो फर्स्ट ऑप्शन अपना यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, अगला दे रखा है पहली शताब्दी में पहली पहली शताब्दी में पहली बार सोने के सिक्के किसने जारी किए थे? तो सोने के सिक्के को लेकर प्रश्न पूछा जाता है, तो किसने जारी किए थे? कुषाण शासकों ने किए थे सोने के। तो ये सारी चीज़ें मैं अपने चैप्टर्स में कवर करवा चुकी हूँ, जो चैप्टर वाइज एमसीक्यूज थे उसमें पहले नोट्स के साथ पढ़ा है तो आप सभी को। तो यहाँ पर कुषाण शासक आपका ऑप्शन बी जो है करेक्ट हो जाएगा। आगे देखो, अगला है सम्राट अशोक के पास क्या उपाधि थी? तो सम्राट अशोक के पास कौन सी उपाधि थी? तो देवनाम प्रिय उनके पास थी। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर जो ए है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला देखो, गोत्र के संदर्भ में लोगों के वर्गी वर्गीकरण के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है सही है, यहाँ पर पूछा गया। बहुत दिक्कत हो रही है मुझे रीड करने में, फिर मैं, मैं आप सभी के लिए रीड कर रही हूँ। तो देखो भाई, यहाँ पर जो पूछा गया है, फिर उन्होंने कहा है जो हजार ईसा पूर्व के आसपास ब्राह्मणवादी जो प्रथा थी उसके संबंध में हमें इसका आंसर देना है। ठीक है, गोत्र के संबंध में जो बातें चल रही थी, जो भी जो कथन वगैरह कहे जाते थे, तो वो चीज़ें यहाँ पर दी गई है नीचे, उनको रीड करना है और इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर हमें आंसर देना है। पहले तो रखा है शादी के बाद महिला आ, महिलाओं से अपेक्षा की जाती थी कि वे अपने पिता के गोत्र को छोड़ दें। तो हाँ, शादी के बाद ऐसी अपेक्षा की जाती है महिलाओं से कि वो अपने पिता के गोत्र को छोड़कर अपने पति का गोत्र अपना लें। ठीक है दोस्तों, देखो वे अपने पिता के गोत्र को अपना अपनाने वाले थे, पति के गोत्र को अपनाने वाले थे, तो ये भी ठीक है, जैसे मैंने अभी आपको बताया। तीसरा देखो, एक और महत्वपूर्ण नियम, नियम क्या था? आ, आ, अच्छा यहाँ पर है, गलती से लगा दिया, बहुत दिक्कत हो रही सही बताऊँ तो। नियम था कि एक ही गोत्र के सदस्य शादी नहीं कर सकते, तो एक ही गोत्र के सदस्य शादी नहीं कर सकते, और वर्तमान में हिंदू जो धर्म है उसमें ये सारी चीज़ें अभी भी वर्तमान में हैं, तो कहीं ना कहीं देखी जाती है। तो ये भी हमारा ऑप्शन ये क्या हो जाएगा, डी वाला, ये सभी करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, आगे देखो, ये मैंने practice paper में फर्स्ट टाइम ऐसे देखा कि इतनी ज़्यादा गड़बड़ की हुई है सीबीएसई ने, हद है भाई, हिंदी मीडियम वालों को समझा ही नहीं जा रहा है। चलो छोड़ो, अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन क्षत्रियों क्षत्रियों के व्यवसायों में से एक है? तो क्षत्रियों का व्यवसाय जो है वो पूछा गया है। ठीक है, तो यहाँ पर पहले देखा बलिदान करना और उपहार देना, दूसरा यहाँ पर है वेदों को पढ़ना, पढ़ने के लिए, ठीक है, पढ़ाने के लिए, तीसरा है यहाँ पर व्यापार और चौथा है कृषि। तो यहाँ पर देखो बलिदान और उपहार जो देना है वो क्षत्रियों का काम नहीं है, क्षत्रियों का काम होता था वेदों को पढ़ाना, यानी कि ब्राह्मण जो वेद पढ़ते थे उन्हें वो क्या करते थे, उन्हें पढ़वा देते। किसके लिए पढ़ रहे थे वेद जो है ब्राह्मण, वो किसके लिए पढ़ रहे थे, क्षत्रियो के लिए पढ़ रहे थे। ऑप्शन भी अपना करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, शास्त्रों के अनुसार डैश ही देश पर शासन कर सकता था, यानी कि राजा बन सकता था, कौन से कुल का था वो? तो उनके अनुसार क्षत्रिय ही क्या है, राजा बन सकता था। पर इसके बहुत सारे अपवाद भी देखे गए, आप सभी को पता होगा, कमेंट बॉक्स में बताओ इसका अपवाद कौन सा है। सातवाहन है भाई, सातवाहन शासक।
अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, महाभारत की मूल कहानी किसके द्वारा रचित है? तो यहाँ पर ये पूछा गया है। तो महाभारत की अगर मूल कहानी की बात की जाए तो सूत के द्वारा रचित है, और अगर बाद में अगर उसका जो सारा का सारा है किसने जिम्मा ले लिया था, ब्राह्मण ने ले लिया था। तो वैसे तो रियल जो स्टोरी है ये महाभारत की वो सूत के द्वारा है। अगला क्वेश्चन देखो, सिद्धार्थ का नाम बुद्ध के रूप में जन्म के जन्म के समय पर रखा गया था, वे किस राज्य के थे? अच्छा, जो सिद्धार्थ हैं उनका जन्म के, यानी कि जो बुद्ध हैं उनका नाम जन्म के समय सिद्धार्थ रखा गया था, ये प्रश्न है। तो वो कौन से वहाँ के राजा थे? तो वो यहाँ पर पहला ऑप्शन दे रखा शाक्य, दूसरा यहाँ पर दे रखा पांचाल, तीसरा क्रूर और चौथा यहाँ पर भंग। तो कौन से कहते शाक्य के थे, तो ऑप्शन नंबर जो ए है अपना करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन भोपाल का शासक था, तो शासक पूछा गया है यहाँ पर भोपाल का, निम्नलिखित में से कौन सा भोपाल का शासक था? तो शासक पूछा गया है, ध्यान से पढ़ना है। तो यहाँ पर शासक की जगह अगर देखा जाए, इन्होंने गलत ट्रांसलेट किया है। Who among the following was the ruler of Bhopal, यानी कि भोपाल का जो यहाँ पर शासन करने वाला है वो कौन था इनमें से? तो शाहजहां बेगम जो है भोपाल का शासन करने वाली थी, तो ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट हो जाएगा यहाँ से हमारा, ठीक है। अगला देखो, क्योंकि बेगम आ गया ना तो शाहजहां की पत्नी। अगला क्वेश्चन देखो, जॉन मार्शल ने सांची स्तूप पर शिलालेखों को समर्पित किया, तो शिलालेखों पर समर्पित किया था तो कहाँ पर किया था, ठीक है। और ये करने के बाद जो है वो जो सांची के स्तूप हैं उनका संरक्षण किसने किया था? शाहजहां बेगम ने किया था, तो ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला दिया गया है यहाँ पर हम सभी के सामने सिक्सटीन वाला, जैन धर्म के अनुसार महावीर से पहले कितने तीर्थक रह चुके हैं? तो कितने रह चुके हैं महावीर से पहले? महावीर कितने थे? महावीर जो है तेईसवें थे, तो इससे पहले बाईस रह चुके हों, और सॉरी महावीर चौबीस थे तो इससे पहले तेईस रह चुके हैं, तो तेईस वाला अपना डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सेवनटीन वाला यहाँ पर है, यहाँ पर अच्छा नयनार लिखा हुआ है, बड़ी दिक्कत हो रही है, मैं फिर भी आप सभी के लिए बना रही हूँ, तो लाइक शेयर तो बनता है। नयनार संतों द्वारा निम्नलिखित में से किस देवता की पूजा की जाती है? तो नयनार संतों के द्वारा कौन सी देवता की पूजा की जाती है ये पूछा गया है यहाँ पर। तो नयनार के द्वारा शिव की की जाती है, तो यहाँ पर भी ऑप्शन अपना करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं, आगे एक क्वेश्चन दे रखा है एटीन वाला, निम्नलिखित में से कौन सा जो सबसे प्राचीन वेद है ये पूछा गया, प्राचीन वेद के बारे में पूछा जा रहा है, तो ऋग्वेद को सबसे प्राचीन वेद कहा जाता है, ध्यान रखना है आपको। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला यहाँ पर है नल ईर दिव्य प्रबंधनम, जो ये है ये किसके द्वारा जो है यहाँ पर किसमें की, अच्छा इसकी जो रचना वो किसमें की गई थी यहाँ पर ये पूछा गया है, ठीक है। तो ये जो है तमिल वेद है, आपको ध्यान रखना है, तो तमिल में की गई थी, तमिल वेद है, तो ये ऑप्शन अपना करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ट्वेंटी वाला क्वेश्चन दे रखा है हमारे सामने, तमिलनाडु में किस अलवर महिला के गीत व्यापक रूप से बजाए जाते हैं? तो किस जो अलवर महिला है, उस अलवर महिला का नाम पूछा गया है जो तमिलनाडु में थी, जिसके गीत जो है बजाए जाते हैं, तो वो है हमारी अंडालू लिखा हुआ है, अंडाल होगा, ठीक है, आप करेक्ट कर लेना, तो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी वन वाला है, कृष्ण देव ओ सॉरी कृष्णदेव राय जो हैं उनकी मृत्यु कब हुई थी, ये पूछा गया है यहाँ पर, कृष्णदेव राय की मृत्यु तो पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में हुई थी, तो इसलिए ऑप्शन बी अपना करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन बी। आगे क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर दे रखा है हम सभी के सामने, 1565 ईस्वी में विजयनगर जो है उसमें सेना ने राक्षसी जो तागड़ी थी उसकी अच्छा लड़ाई कब हुई थी, किससे हुई थी लड़ाई? 1565 में जो विजयनगर में जो सेना थी, जो राक्षसी सेना थी, ये इसकी लड़ाई किससे हुई थी? इसकी हुई थी ये राम रोय से, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो बी है अपना करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। देखिए आप सभी को भी दिक्कत हो रही हो रही होगी, मुझे पता है कि ये अजीब सा लिखा हुआ आ रहा है, मुझे भी बहुत दिक्कत हो रही है यहाँ पर, पर हम एक दूसरे को सपोर्ट करते हुए चलेंगे, ठीक है। आप सभी का ही फ़ायदा, मेरा तो इसमें कुछ वो नहीं है, आप सभी के लिए मुझे इतनी दिक्कतों का सामान सामना करते हुए बनानी पड़ रही है वीडियो। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला यहाँ पर दे रखा है हम सभी के सामने, क्या दे रखा है ये, एक मिनट में से रीड कर लेती हूँ पहले, फिर मैं आपको बताती हूँ। इसमें इसमें लिख रहा लिखा हुआ है यहाँ पर ऑडियंस हॉल, और जो महानोवी डिब्बा था उसमें जो है उसे संयुक्त रूप से विजय घर कहने वाला जो है वो कौन सा पुर्तगाली यात्री था, ये पूछा गया, तो डी वाला अपना ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, अगला यहाँ पर दे रखा है ट्वेंटी फोर वाला पूछा गया है, हम्पी के खंड हम्पी के खंडहरों को 1800 में किसके द्वारा जो है प्रकाश में लाया गया था, ये पूछा गया है यहाँ पर, तो किसके द्वारा लाया गया था? तो अपना यहाँ पर जो बी वाला ऑप्शन वो करेक्ट होगा, कर्नल कॉलिन जो मैकेंजी थे उनके द्वारा लाया गया था, तो बी ऑप्शन करेक्ट हो गया। आगे चलते हैं, आगे हमारा खंड ख जो है स्टार्ट होने वाला है। वैसे तो खंड ख इतना बड़ा बड़ा लिख दिया है इन्होंने यहाँ पर, और यहाँ पर जो क्वेश्चन है फिर से वैसे ही दे रखे हैं, हद होती है भाई। ट्वेंटी फिफ्थ वाला देखते हैं। नीचे दिए गए प्रश्नों में दो कथन दिए गए हैं, ए जो है हमारा कथन है और आर जो है यहाँ पर वो दे रखा है, यहाँ पर कारण दे रखा है। तो ए कथन देखो यहाँ पर ये दे रखा है, भाई यहाँ पे बड़ी दिक्कत हो रही है, अगर मैं इसे रीड भी करना चाहूँगी फिर भी रीड नहीं हो पाएगा। तो या तो मैं ऐसा करती हूँ, इस पीडीएफ की जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देती हूँ, आप सभी रीड कर लेना इसको और अपनी डाउनलोड कर लेना, और मार्किंग स्कीम की भी जो होगी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से डाउनलोड कर लेना और कर लेना, ठीक है। और या फिर मैं साथ साथ में यहाँ पर दिखा देती हूँ, क्योंकि यहाँ पर बड़ी दिक्कत रहेगी आगे चलकर, क्वेश्चन सबके ऐसे ही ऐसे हैं तो मुझे बड़ी दिक्कत होगी।
मैं यहाँ पर आप सभी को दिखाते जा रही हूँ। वैसे भी अभी बस आपको practice paper की ज़रूरत है, ना कि आप सभी को एक्सप्लेनेशन के अलग से। कहीं किसी क्वेश्चन में दिक्कत होती है तो मुझे बता देना आप सभी, और मैं लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, क्योंकि इतना ज़्यादा नहीं कर सकती हूँ कि इतने सारे क्वेश्चन जो है मैं आप सभी के लिए करने की पूरी पूरी कोशिश कर रही हूँ, पर इतना ज़्यादा जो उल्टे सीधे वर्ड्स लिखे हुए हैं मुझसे नहीं हो पाएगा इतना ज़्यादा। यहाँ पर बहुत ज़्यादा कई कई जो अभिकथन होंगे उसमें तो बहुत ही गलत जो वर्ड्स होगी, यानी कि ट्रांसलेट बहुत गलत किया हुआ है सीबीएसई ने। तो ऐसा कर दिया जाएगा। डिस्क्रिप्शन जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स होगा उसे चेक करना, वहाँ पर आपको इसकी लिंक मिल जाएगी, डाउनलोड करना, आराम से पढ़ना, ठीक है, अपने आंसर खुद अटैम्प्ट करके देखना। इससे ज़्यादा मैं आप सभी की और कोई मदद यहाँ पर नहीं कर पाऊँगी, क्योंकि यहाँ पर आप वर्ड्स ऐसे देख सकते हो, ऐसा लग रहा है संस्कृत में लिखे हुए हैं, पर आप सभी कोशिश करेंगे तो हो जाएगा, क्योंकि धीरे धीरे रीड कर सकते हो आप सभी। मुझे तो वीडियो में आप सभी को सारा दिखाना पड़ेगा, सब कुछ रीड करना पड़ेगा। खंड ग यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है, या तो स्क्रीनशॉट ले लो, जिसको वीडियो जो ये पीडीएफ डाउनलोड करनी नहीं आती है उसके लिए स्क्रीनशॉट अच्छा रहेगा, ठीक है। या फिर आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, इसी वाला, ये तो आपके लिए इम्पोर्ट, देखो भाई देखो हिंदी मीडियम के लिए तो दिया ही नहीं ट्रांसलेट करके, बस इतनी ही पीडीएफ दिखाती हूँ, फिर इसका मतलब आप सभी के लिए यूजलेस होगा। हाँ चलो दिखा तो दिया ना हिंदी मीडियम के लिए। तो ये है आपका, अब इसके क्वेश्चन यहाँ पर ये दे रखे हैं, देख लेना। ना चाहते हुए भी मुझे आज ऐसा करना पड़ा क्योंकि बड़ी दिक्कत हो रही है मुझे इसे रीड करते हुए। ये आप सभी मेरी मजबूरी समझ रहे होंगे यहाँ पर बहुत अच्छे से। अब ये मैप दे दिया गया है, अब इसके अकॉर्डिंग आपको इस तरीके से क्वेश्चन दिखेंगे। आखिरकार मैप में आकर जो है क्वेश्चन ठीक दिखाई दे रहे हैं, बस देख लो फिर ठीक दिखाई दे रहे हैं तो। ये हो गए साठ क्वेश्चन कंप्लीट। अब जो है इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करना, लिंक दी हुई है मैंने, और डाउनलोड कर लेना और फटाफट अपना अटैम्प्ट करके देख लेना, ठीक है। Thank you so much, और लाइक करना चाहो तो कर सकते हो, ठीक है। Thank you so much.